Hello my dear friends, hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। चलिए आज हम आगे बढ़ते हैं एक नए वीडियो के साथ और मैं बर्मन रातुल आप लोगों को barmans vlog के तरफ से स्वागत करता हूँ ये नया वीडियो के साथ।
चलिए आज हम देखेंगे एक नया उद्यान जो लॉन्च किए हैं गवर्नमेंट ऑफ Assam ने, वेरी रिसेंट, मतलब दो हज़ार इक्कीस में। तो ये पार्क हम लोग देखेंगे जिसको माना जाता है breathing space, मतलब लोग अर्बन ज़माने में, अभी इंडस्ट्रियलाइजेशन के ज़माने में पोल्यूशन के साथ रह रह के थोड़ा सा एक नेचुरल मतलब चीज़ों को दिखाने की कोशिश किए हैं। लोग अगर आते तो यहाँ थोड़ा सा रिलैक्सेशन फील करें और थोड़ा सा सांस, मतलब नेचुरल सांस ले सकें। तो आ, आपको अगर ये उद्यान में आना है तो पहले ही आपको जालुकबारी सेंटर जो है वो गुवाहाटी के अंदर वो आपको क्रॉस करना होगा, जो आप लोगों को एक सेंटर है और वो लिंक देगा आपको गुवाहाटी में नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ कहीं भी जाना हो तो आपको पश्चिम की तरफ अगर आप जाते हो तो वो आपको गुवाहाटी यूनिवर्सिटी की तरफ, जो फेमस गुवाहाटी यूनिवर्सिटी है, तो पश्चिम की तरफ आपको मिलेगा और बिल्कुल अपोजिट साइड में आपको गुवाहाटी मेन सिटी मिलेगा। और साउथ होके अगर आपको ईस्ट जाना है तो वहाँ से खानापारा एरिया मिलेगा, वो खानापारा होके दूसरा जो सेवन सिस्टर्स के अंदर जो भी स्टेट्स हैं, मेघालय, शिलोंग, शिलोंग तो कैपिटल हो गया मेघालय का, मणिपुर, मिजोरम, अगरतला, ये सब स्टेट्स जो है वो आप जा सकते हो। तो ये जो सर्कल है, ये जो फ्लाईओवर बना हुआ है वो आपको डायरेक्ट करेगा। तो चलिए ये फ्लाईओवर भी हम लोग दिखा देते हैं। उसके बाद हम लोग एंटर करेंगे गुवाहाटी के अंदर, मतलब आदाबारी एरिया में। और आदाबारी एरिया में ये जो उद्यान है जिसका नाम है atal udyan, तो उसको एस्टाब्लिश किया गया है। तो हम देखेंगे क्या क्या वहाँ चीज़ें रखे हुए हैं। मैं ऑलरेडी बोल दिया हूँ कि वहाँ जो थोड़ा सा आर्टिस्टिक, जो नेचुरल और ट्रेडिशनल चीज़ों को ये पार्क के थ्रू लोगों तक पहुँचाने की गवर्नमेंट ऑफ Assam ने कोशिश की है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए हम लोग atal udyan पहुंच चुके हैं। तो ये देखिए, this park basically known as breathing space. चौबीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में honourable chief minister of Assam doctor Himanta Biswa Sarma ने इसको इनाग्रेट किए थे। अभी हम लोग जाएंगे, टिकट लेना होगा और टिकट लेके हम एंटर करेंगे। जो लोग मॉर्निंग वॉक करने आते हैं उनके लिए एक्चुअली फ्री है। चलिए हम भी एक टिकट ले ही लेते हैं। এটা মোক টিকেট দি দিয়কচোন। কেইটকা?
बीस टका, ट्वेंटी रुपीज़ यहाँ का एंट्री। तो मैं ले लेता हूँ, उसके बाद हम लोग अंदर जाके दिखाएंगे। ये टिकट ले लिए हैं और ये टिकट का वैल्यू है ट्वेंटी रुपीज़। चलिए let's go get into the park. लोगों ने आना शुरू कर दिए हैं और ग्यारह बजे ये गेट खोलते हैं, शाम को आठ बजे तक। चलिए हम आगे लेके चलते हैं आप लोगों को। ये कलह बोलते हैं असामीज़ में, और मैंने जैसे कि बोला था यहाँ वॉल पेंटिंग, मास्क, ये देखिए कितना सुंदर से सजाया हुआ है। तो एक नेचुरल फील आता है। सभी लोग दिन भर ये अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, गंदे एनवायरनमेंट से हम लोग दिन बिताते हैं। तो शाम के समय पे अगर आओगे, मैं कोशिश करूँगा कि शाम को भी आप लोगों को यहाँ लेके आऊँगा। लाइट जलने के बाद बहुत ही सुंदर एक नज़ारा होता है। अभी फ़िलहाल मैं आप लोगों को दिन का एक नज़ारा दिखा दे रहा हूँ। ये जो आप लोग देख पा रहे हो ये कॉलह बोलते हैं असामीज़ में। ट्रेडिशनल जो गांव के लोग रहते थे पहले के ज़माने में, लोग पौन से तालाब से पानी वानी लाने के लिए इसे कमर में लेके महिला लोग घर के यूजेस के लिए जो भी पानी लगते हैं तो लोग दूर दूर तालाब तालाब से लेके आते थे, वो कमर में लेके महिला लोग। तो यही इसको बोलते हैं कला। पूरा नेचर को सम्मान दिया गया है। आप आपके फ्रेंड के साथ आइए, आप फैमिली के साथ आइए, आपको बहुत मज़ा आ जाएगा। यहाँ आके पूरा रिलैक्सेशन फील हो जाएगा। चारों तरफ फ्लैट अपार्टमेंट से भरा गुवाहाटी, और बीचों बीच में आदाबारी एरिया में ये पार्क। यहाँ आइए, बैठिए, आपके दोस्तों के साथ, आपके प्रियजनों के साथ बैठिए। ये एक तालाब भी यहाँ सजा के रखे हुए हैं। बहुत ही सुंदर पार्क बनाए हुए हैं यहाँ। एक्चुअली मैं वीडियो में कितना आप लोगों को दिखा पा रहा हूँ I don't know, but actual में आप अगर आओगे तो आपको बहुत ही मज़ा आ जाएगा। आज का माहौल थोड़ा अच्छा लग रहा है और इसीलिए मुझे लगा कि आज आप लोगों को लेके चलता हूँ और वीडियो शूट करने में भी मुझे मज़ा आएगा, क्योंकि मेरे साथ आज कोई दोस्त भी नहीं है, मैं अकेले ही कर रहा हूँ। तो सोचा कि आप लोगों को आज ये शुरुआत यहाँ से आदाबारी एरिया जो गुवाहाटी के अंदर में आता है, पहले यह आदाबारी बस स्टैंड था, बहुत बड़ा बस स्टैंड था। तो अभी जैसे कि नवीकरण हुआ है तो उसके बाद ये बस स्टैंड वगैरह को थोड़ा सा चेंज कर दिए है, जगह चेंज कर दिए हैं।
क्योंकि ट्रैफिक बहुत होता है गुवाहाटी में। मुझे लगा कि आज आप लोगों को ये दिखा देता हूँ। उसके बाद जो आ, कई सारे टूरिस्ट अट्रैक्शंस हैं गुवाहाटी के अंदर, तो मैं step by step one by one आप लोगों को लेके चलूँगा, तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिएगा। ये सभी चीज़ें जो है वो आ, नेचर से बना हुआ है। ये वुडन आर्ट है, देखिए वुड से बना हुआ है। और सभी हैंडीक्राफ्ट चीज़ों को जो असम के जो एथनिक ग्रुप्स हैं तो उन लोगों का जो भी आर्ट है ये पार्क के थ्रू लोगों तक पहुंचाने की कोशिश किया गया है। ये बैम्बू बैम्बू का है, जो लाइट है मतलब स्पॉट लाइट है, तो रात के समय पे हम अगर हम लोग आएंगे तो आप लोगों को दिखा सकूँगा। तो ये देखिए सभी बैम्बू आर्ट है, वुडन क्राफ्ट का वुडन आर्ट है। आसाम तो बेसिकली जो नॉर्थ ईस्ट है हैंडीक्राफ्ट का हब है, तो हैंडीक्राफ्ट आर्ट को लेके नॉर्थ ईस्ट को जाना जाता है। बेसिकली आसाम में बैम्बू क्राफ्ट, बैम्बू हैंडीक्राफ्ट का काम होता है। ये जो मैंने आपको कला बताया था आसामीज वर्ड में, ये एक्चुअली ब्रास मेटल से बनते हैं और मिट्टी से भी बनते हैं जो मटका होता है। और ये देखिए जापी, बीच में ये देख पा रहे हो आप लोग, जापी ढोल
जापी मतलब बैम्बू अम्ब्रेला, वो बैम्बू से बनाते हैं, टोपी के जैसा पहनते हैं और
के लिए ये पहन के प्लाफिंग करते हैं।
ताकि बारिश से छुटकारा मिले और खेत को आगे बढ़ा सके।
साइड से भी दिखा देते हैं हम, वैसे अकेले अकेले थक गए हैं। Various ethnic groups we are having in Assam, वो सभी चीज़ें थोड़ा बहुत जो है ये पार्क के थ्रू लोगों तक पहुंचाने की कोशिश किया गया है। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, I don't know आप लोगों को कैसा लग रहा होगा।
कमेंट करके बताइएगा प्लीज।
रात के समय में भी आके वीडियो बनाऊंगा और वीडियो बना के आप लोगों को दिखाऊंगा।
इसका एक।
हाँ, यहाँ से जाते हैं auditorium, very nice very nice. और देखिए हज़ारों लोग यहाँ बैठ के यहाँ का फंक्शंस वगैरह जो होते हैं मज़ा ले सकते हैं। ये स्टेज बना हुआ है और ये स्टेज में लाइव परफॉर्मेंस वगैरह होते हैं और कोई इसको हायर करके प्रोग्राम भी चला सकते हैं, कोई लोग अगर चाहे तो। ये सब जो मास्क यहाँ लगा हुआ है, ये देखिए ये आसाम का आर्ट है।
ये देखिए इवनिंग का व्यू, इवनिंग का माहौल कुछ अलग ही होता है, बहुत ही ज़बरदस्त होता है। चलिए मैं थोड़ा आप लोगों को इवनिंग का थोड़ा सा दिखा देता हूँ, बने रहिएगा मेरे साथ। इसमें मेटल आर्ट में सिल्वर और गोल्ड का कलर दिया हुआ है, जो ब्रास मेटल से बना हुआ है। ये दुनिया के सबसे बड़ा मटका है जो ब्रास मेटल का लुक दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैसा दिखता है। दिन में जो दिखाया था वो सभी चीज़ें मैं आपको थोड़ी इवनिंग अभी दिखा रहा हूँ। वाटर फाउंटेन वगैरह जो है वो स्टार्ट हो गया है। लोग भी शाम को थोड़े से ज़्यादा ही आते हैं। देखिए कितना मज़ा आता है आसपास में घूम के, कुछ एक अलग ही फील होता है। हर जगह आपको वॉल में ऐसा मास्क दिखेगा, पेंटिंग। सच में कुछ अलग ही नज़ारा है इवनिंग को। सो एथनिक्स ग्रुप्स है असम के अंदर, तो इन लोगों का जैसे कि गाना बजाना, जो इंस्ट्रूमेंट होता है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, बहुत सारे चीज़ें, बीना वगैरह बहुत सारी चीज़ें यहाँ रखा हुआ है। से कंप्लीट atal udyan park. चलिए इसी के साथ हम लोग ये वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलेंगे दूसरा एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वीडियो के साथ। Till then stay safe, stay comfort, bye bye, take care.